नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम एंटोनम पढ़ने वाले हैं। एंटोनम मतलब विलोम शब्द। तो दोस्तों, आपके एग्जाम में लगभग पांच क्वेश्चन यहाँ पर आराम से पूछे जाएंगे। और दोस्तों, ये पांच क्वेश्चन इस वीडियो के माध्यम से आपको यहाँ पर कंप्लीट है वो एंटोनम लगभग जितने भी इम्पोर्ट जितने भी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम की दृष्टि से एंटोनम बनते हैं वो इस वीडियो के माध्यम से आपको सारे यहाँ पर करवा दिए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले है रिलिंक्विश। रिलिंक्विश मतलब R E L I N Q U I S H, relinquish मतलब छोड़ देना। तो इसका जो एंटोनम यानी कि विलोम शब्द क्या हो जाएगा? पोजेज। पोजेज यानी अधिकार करना। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला है काल्म। काल्म यानी क्या होता है? शांति। और excite, E X C I T, excite मतलब हो हल्ला करना, ये इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला exodus, E X O D U S, exodus. Exodus मतलब घर से जाना या फिर विदेश जाना। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? होम कमिंग यानी घर वापस आना। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला shallow, S H A double L O W, shallow मतलब उथला हुआ। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डीप। डीप यानी गहरा। दोस्तों, अगर आपको कोई यहाँ पर अगर कोई भी स्पेलिंग आपको समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको यहाँ पर पूरी तरह से उसके बारे में जानकारी दे दूंगा। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला ascend, A S C E N D, ascend. Ascend मतलब चढ़ना। तो चढ़ना का उल्टा क्या हो जाएगा? उल्टा मतलब विलोम शब्द। विलोम शब्द क्या हो जाएगा? उतरना। उतरना मतलब descend, D E S C E N D. फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला है मोर्टिफाई। मोर्टिफाई मतलब अपमानित करना। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? Honour, H O N O R, honour मतलब सम्मानित करना। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला है टेंगिबल, टेंजिबल। टेंजिबल मतलब मूर्त। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? इथेरियल। इथेरियल मतलब स्वर्गीय। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला है स्टूपिड। स्टूपिड का मतलब मूर्ख। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? क्लेवर। क्लेवर मतलब चतुर। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला enormous, E N O R O E N O R M O U S, enormous. Enormous मतलब विशाल। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? टाइनी। टाइनी यानी छोटा। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला है दोस्तों ऑब्सोलेट। ऑब्सोलेट का मतलब क्या होता है? विलुप्त या पुराना। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कंटेम्प्ररी। कंटेम्प्ररी मतलब समकालीन। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला है लेंचेरियस। लेंचेरियस का मतलब कामुक। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? चेस्ट। चेस्ट मतलब प्रांजल। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल क्या होता है? कृत्रिम। तो नेचुरल, नेचुरल इसका क्या हो जाएगा? प्राकृतिक। क्या? प्राकृतिक। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर अगला अगला दोस्तों यहाँ पर रेफ्रेन, रेफ्रेन मतलब रोकना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कंटिन्यू, कंटिन्यू मतलब जारी रखना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला साइलेंट, साइलेंट का मतलब शांत, नॉइजी यानी हो हल्ला करना या फिर अशांत। फिर देखते हैं दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला दोस्तों यहाँ पर रेटिसेंट, रेटिसेंट मतलब कम बोलना, आउट स्पोकन यानी अत्यधिक बोलना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला misanthropist, M I S A N T H R O P I S T, misanthropist यानी मानव द्वेषी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? फिलांथ्रोपिस्ट, फिलांथ्रोपिस्ट मतलब मानव प्रेमी, ये इसका विलोम शब्द हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला एलिवेट, एलिवेट यानी कम और एग्रावेट यानी बढ़ाना, एलिवेट यानी कम करना और इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? एग्रावेट, एग्रावेट यानी बढ़ाना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर मोर्टल, मोर्टल का क्या होगा? मर्त, तो मोर्टल का यहाँ पर जो एंटोनम है वो क्या हो जाएगा? इमोर्टल, इमोर्टल मतलब अमर। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों विक्ट्री, विक्ट्री का मतलब जीत, तो जीत का उल्टा क्या हो जाएगा? हार, हार मतलब डिफेट, तो इसका ये एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला ब्रॉड, जैसे दोस्तों यहाँ पर पटरी में यूज होता है ना broad gauge, narrow gauge, broad यानी क्या होता है? चौड़ा, और तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? नेरो, नेरो यानी सकरा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला कन्फर्म, कन्फर्म यानी बने रहना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिविएट, डिविएट यानी भटक जाना, ये इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला लाइबिलिटी, लाइबिलिटी यानी आर्थिक दायित्व है, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? असेस्टेड, असेस्टेड मतलब संपत्ति। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला फेलियर, फेलियर का आपको यहाँ पर एंटोनम सक्सेस, ये आपको समझ में आता है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों यहाँ पर रिलेंटलेस, रिलेंटलेस का मतलब क्या होता है? निर्दयी, तो इसका निर्दयी मतलब जो कि बिना मतलब आसानी से मानने वाला नहीं हो, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? Yielding, Y I E L D I N G, yielding मतलब आसानी से मानने वाला, ये इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर दे-, फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला पोलाइट, पोलाइट का मतलब क्या होता है? सभ्य, तो सभ्य का विलोम शब्द क्या होगा? असभ्य, मतलब rude, R U D E, rude इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर फिडिलिटी, फिडिलिटी क्या होता है? वफादारी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? यहाँ पर इन लगा देंगे, मतलब इनफिडिलिटी यानी जो वफादार नहीं हो। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर गिगांटिक, गिगांटिक क्या होता है? बड़ा, बड़ा का एंटोनम छोटा, छोटा मतलब पंग, पंग का मतलब छोटा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर होवर्ड, होवर्ड मतलब स्टोर, तो होवर्ड का यहाँ पर एंटोनम क्या हो जाएगा? वेस्ट।
बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर अगले एंटोनम की। अगला एंटोनम है यहाँ पर जस्ट। जस्ट का मतलब क्या होता है? न्याय। तो न्याय का यहाँ पर उल्टा क्या हो जाएगा? अन्याय, मतलब अनजस्ट। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला ऑब्सक्यूअस। ऑब्सक्यूअस मतलब चापलूस। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? रूड। रूड मतलब अनपढ़ या असभ्य। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर ट्रेंगल। ट्रेंगल मतलब शांत, और शांत का अशांत, अशांत का मतलब डिस्टर्बड यानी डिस्टर्ब। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला स्ट्रेंज। स्ट्रेंज मतलब अजनबी और फैमिलियर मतलब पारिवारिक, ये इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है अपेथी। अपेथी का मतलब क्या होता है? भावहीनता। तो यहाँ पर इसका एंटोनम क्या जाएगा? एंथोजियाज्म। एंथोजियाज्म मतलब जोश। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला अट्रैक्टिव। अट्रैक्ट, अट्रैक्ट मतलब आकर्षित। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? रिपील। रिपील मतलब विकर्षित। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है wisdom. W I S D M, wisdom. Wisdom मतलब बुद्धिमान। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? फोली। फोली मतलब मूर्ख। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट मतलब पारदर्शी। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? ओपेक। ओपेक यानी अपारदर्शी। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फ्रैगमेंटेड। क्या? फ्रैगमेंटेड। फ्रैगमेंटेड मतलब टुकड़ों में। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? यूनाइटेड। यूनाइटेड मतलब संघ। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला दोस्तों यहाँ पर रेयरली। रेयरली यानी बहुत कम, और फ्रिक्वेंटली, फ्रिंक, फ्रिंक, फ्रिक्वेंटली मतलब बार बार, जो मतलब बार बार होता है। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है हार्मनी। हार्मनी मतलब सामंजस्य। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? स्ट्रिप। स्ट्रिप मतलब कलह। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फिटर। फिटर मतलब बंधन। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? लिबरेट। लिबरेट मतलब स्वतंत्र। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है parsimonious. P A R S I M O N I O U S. Parsimonious क्या होता है? कंजूस। और एक्स्ट्रावेगेंट, एक्स्ट्रावेगेंट मतलब मितव्ययी, इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर डेंस। डेंस यानी घना, और तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? स्पार्स। स्पार्स मतलब कम। फिर बात करते हैं दोस्तों अगले एंटोनम्स की। अगला दोस्तों यहाँ पर ओस्ट्रासाइज। ओस्ट्रासाइज यानी बहिष्कार करना, और welcome यानी स्वागत करना या फिर किसी चीज को अपनाना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है लेमेंट। लेमेंट यानी विलाप। तो कोई विलाप करता है तो इसका उल्टा या फिर एंटोनम क्या हो जाएगा? आनंदित या जॉय या फिर हैप्पी, मतलब रिजॉइस, जॉय, फनी या फिर हैप्पी, ये इसके एंटोनम हो जाएँगे। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर म्यूटिलेट। म्यूटिलेट यानी बिगाड़ना, और यहाँ पर मिंड, मिंड यानी क्या हो जाएगा? सुधारना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है रिलुस्टेंटली। रिलुस्टेंटली मतलब संकोच। तो इसका एंटोनम क्या जाएगा? विलिंगलेसली, विलिंग, विलिंगली, विलिंगली मतलब खुशी से। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है मिथ, मिथ यानी झूठा, फैक्ट, फैक्ट यानी सच्चा या फिर सही, इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर तो यहाँ पर अगला है कॉन्सुलेशन, कॉन्सुलेशन मतलब सुलह, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कन्फर्मेशन, कन्फर्मेशन मतलब मुकाबला। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है एफ्लुएंट, एफ्लुएंट मतलब धनी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? पुअर, पुअर मतलब गरीब, क्या गरीब इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर दो की फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है एरोडेट, एरोडेट ये मतलब ज्ञान, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? अज्ञान, अज्ञान मतलब अनस्कॉलरली, अनस्कॉलरली मतलब अज्ञान। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है यहाँ पर कॉक्स, कॉक्स क्या था मतलब झुकना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिशूड, डिशूड मतलब नहीं झुकना, ये इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला अल्ट्रेक्शन, अल्ट्रेक्शन, अल्ट्रेक्शन मतलब कहा सुनी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कॉम्प्रोमाइज, कॉम्प्रोमाइज में सुलह। देखिए दोस्तों अगर किसी दो बंदों के बीच में यहाँ पर लड़ाई हो जाती है, मतलब कहा सुनी हो जाती है, तो इसको हम सुलझा सकते हैं या फिर तो उसको क्या कहा जाता है? सुलह कहा जाता है, तो ये इसका यहाँ पर एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला एनी एनिमोसिटी, एनिमोसिटी यानी बैर या शत्रुता, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? लव, लव यानी प्यार या फिर बंधन। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है रेटिफिकेशन, रेटिफिकेशन यानी अनुसमर्थन, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिसअप्रूवल, डिसअप्रूवल मतलब अस्वीकृत। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है रफ, रफ यानी खुरदरा और स्मूथ, स्मूथ यानी यहाँ पर कोमलता से हो जाएगा एक तरह से यहाँ पर इसका अर्थ। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों यहाँ पर इम्पर्टिनेंट, इम्पर्टिनेंट यानी रूड, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? रिस्पेक्टफुल, रिस्पेक्टफुल मतलब सभ्य। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फेलिसेबल, फेलिएबल, सॉरी फेलिएबल, फेलिएबल मतलब चूक करने वाला, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? अनइयरिंग, अनइयरिंग मतलब अचूक। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है प्रोचाइल, प्रोचाइल यानी संकीर्ण, संकीर्ण मतलब यहाँ पर थोड़ा मतलब जिसका जो रास्ता वो यहाँ पर बहुत ही कम हो, उसको यहाँ पर एक तरह से प्रोचाइल के रूप में यूज में ले सकते हैं। तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? ब्रॉड, ब्रॉड यानी चौड़ा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी यानी स्वायत्त, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिपेंडेंस, डिपेंडेंस मतलब अधीनता। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अफिरम, अफिरम यानी अभिपुष्टि करना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? रिफ्यूज, रिफ्यूज यानी मना करना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों कन्फर्मिटी, कन्फर्मिटी यानी अनुपालना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिविएशन, डिविएशन मतलब विचलन। फिर अगला यहाँ पर दोस्तों क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज मतलब आलोचना करना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कमेंड, कमेंड यानी सराहना करना।
फिर है दोस्तों यहाँ पर अगला फैसिलिटेट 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 मतलब आसान करना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? हिंडर। हिंडर मतलब अड़चन डालना। क्या? अड़चन डालना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है कल्पेबल। कल्पेबल कल्पेबल दंडनीय, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? ब्लेमनेस। ब्लेमनेस मतलब निर्दोष। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है नादिर। नादिर मतलब निम्नतम स्तर, तो जेनिथ इसका एंटोनम हो जाएगा और इसका मतलब क्या हो जाएगा? शीर्ष स्तर। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है कैंडिड। कैंडिड मतलब सच्चा, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डेवियस। डेवियस मतलब कपटी। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है इनक्विसिटिव। इनक्विसिटिव इनक्विसिटिव मतलब जिज्ञासु, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? इनडिफरेंट। इनडिफरेंट मतलब उदासीन। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर अगला है एक्सोडस। एक्सोडस मतलब निर्गमन, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? इनफ्लक्स। इनफ्लक्स मतलब प्रवाह। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर एडमोनिस। एडमोनिस एडमोनिस मतलब दिखाना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? प्राइस। प्राइस मतलब प्रशंसा करना। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर प्रीडिलक्शन। प्रीडिलक्शन मतलब झुकाव, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिसलाइक। डिसलाइक मतलब अझुकाव। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर प्रोटीन। प्रोटीन मतलब बदलना। जैसे दोस्तों हम इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, जैसे हम अगर प्रोटीन खाते हैं तो हमारे बॉडी में चेंजेस हो जाते हैं ना, तो उस हिसाब से यहाँ पर प्रोटीन, प्रोटीन का मतलब बदलना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? अनचेंजिंग। अनचेंजिंग मतलब स्तर या फिर स्थिर। बात करते हैं अगले की। अगला है दोस्तों यहाँ पर इन टोटो। इन टोटो मतलब पूरा, तो पार्टली, पार्टली मतलब आंशिक रूप से। फिर अगला है डिसपेयर। डिस्पेयर, डिस्पेयर मतलब निराशा, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? होप। होप मतलब आशा। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर एरिड। एरिड, एरिड का मतलब सूखा, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? वेट। वेट मतलब गीला। फिर अगला है सर्टाइल। सर्टाइल मतलब घटाना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? इनलार्ज। इनलार्ज मतलब बढ़ाना। फिर अगला है कॉन्विक्टेड। कॉन्विक्टेड मतलब अपराधी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? एक्यूटेड। एक्यूटेड मतलब छुड़वाना या फिर अपराध मुक्त करना। फिर अगला है मिग्रेट। मिग्रेट मतलब प्रवास, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? रिटर्न। रिटर्न मतलब वापस। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर अबेंडेंस। अबेंडेंस मतलब प्रचुरता, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? स्कार्सिटी। स्कार्सिटी मतलब अभाव। फिर अगला है एग्रोन्ड, एरोगेंट। एरोगेंट मतलब अभिमानी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? मोडेस्ट। मोडेस्ट मतलब विनयपूर्ण। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है ओडासियस। ओडासियस मतलब निडर, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कॉडली। कॉडली मतलब कायर। फिर अगला है फ्यूटाइल। फ्यूटाइल मतलब वर्थ, तो वर्थ मतलब वर्थ मतलब इसका योग्य इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर अगला है एलाइन। एलाइन मतलब बाहरी, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? नेटिव। नेटिव मतलब आंतरिक।
फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अपेरेंट। अपेरेंट यानी वास्तव में, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हिडन। हिडन मतलब छुपाना। फिर अगला यहाँ पर मायोपिक। मायोपिक मतलब अदूरदर्शी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फारसाइट। फारसाइट मतलब दूरदर्शी। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है ऑब्स्टिनेट। ऑब्स्टिनेट, ऑब्स्टिनेट मतलब जिद्दी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कंफ्यूज्ड। कंफ्यूज मतलब अस्पष्ट। फिर अगला है मॉर्नफुल। मॉर्नफुल मतलब दुखी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? जॉयस। जॉयस मतलब आनंदित। फिर अगला है पेनास्की। पेनास्की मतलब डर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? काल्म। काल्म यानी शांत। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर जेंटलमैन। जेंटलमैन मतलब सज्जन, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बूर। बूर मतलब गंवार। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है एनोक्सियस। एनोक्सियस मतलब चिंतित, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? काम। काल्म यानी शांत। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फिलांथ्रोपिस्ट। फिलांथ्रोपिस्ट यानी परोपकारी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? मीजर। मीजर मतलब कंजूस। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है इंटेलिजिबल। इंटेलिजिबल यानी स्पष्ट, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कंफ्यूज्ड। कंफ्यूज मतलब अस्पष्ट। फिर अगला है लोकाशियस। लोकाशियस मतलब बातूनी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बेसफुल। बेसफुल मतलब संकोची। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों यहाँ पर लम्बरसम। लम्बरसम यानी असुविधा, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कोविनेंट। कोविनेंट यानी सुविधाजनक। फिर अगला है एविडेंट। एविडेंट मतलब स्पष्ट, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? Obscure. O B S C U R E, obscure मतलब स्पष्ट। फिर अगला है सबलाइम। सबलाइम मतलब उत्कर्ष, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इन्फीरियर। इन्फीरियर मतलब निम्न या नीचा। फिर अगला है लेक्डेसियस यानी आलसी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एंथुजियास्टिक। एंथुजियास्टिक मतलब उत्साही। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर कर्सरी। कर्सरी मतलब सतही, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? थ्रोग। थ्रोग यानी गहनता। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर इलिगेंस। इलिगेंस यानी शिष्टता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? वल्गरिटी। वल्गरिटी मतलब अश्लीलता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर हैंडी। हैंडी मतलब सुविधाजनक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लेम्बरसम। लेम्बरसम मतलब असुविधा। फिर अगला है अनकाउंटेड। अनकाउंटर्ड। अनकाउंटेड मतलब आकस्मिक मिलना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अवॉइडेड। अवॉइडेड यानी टालना। फिर अगला है दोस्तों ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट यानी पारदर्शक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ओपेक। ओपेक मतलब अपारदर्शक। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डिस्टेंट। डिस्टेंट यानी दूर, तो क्लोज। क्लोज यानी पास, इसका एंटोनिम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला एक्सहेस्ट। एक्सहेस्ट यानी थका देना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इनविगोर, इनविगोरेट्स। इनविगोरेट्स यानी स्फूर्तिदायक।
फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर मिनिचर, मिनिचर यानी छोटा, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लार्ज, लार्ज यानी बड़ा। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन यानी एकीकरण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फ्रेगमेंटेशन, फ्रेगमेंटेशन यानी विखंडन। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है ओमिट, ओमिट का मतलब क्या होता है? छोड़ देना या फिर बाहर करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंक्लूड, इंक्लूड मतलब शामिल करना। फिर दोस्तों यहाँ पर कैंडिड, कैंडिड मतलब सच्चा, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कनिंग, कनिंग यानी धूर्त या चालाक। फिर अगला दोस्तों यहाँ प्रीसाइज, प्रीसाइज यानी स्पष्ट, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? वेंक्यू, वेंक्यू मतलब अस्पष्ट। फिर दो, फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है रेटिशिएंट, रेटिशिएंट का मतलब क्या होता है? अल्पभाषी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कम्युनिकेटिव, कम्युनिकेटिव मतलब मिलनसार। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर अगोनी, अगोनी यानी यातना कर, यातना देना या फिर सताना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? प्लेजर, प्लेजर यानी सुख। फिर फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है एग्रीमेंट, एग्रीमेंट का मतलब समझौता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? डिस्कॉर्ड, डिस्कॉर्ड मतलब अनबन। फिर अगला है एफ्लुएंस, एफ्लुएंस यानी समृद्धि, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? पोइट्री, पोइट्री मतलब गरीबी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सर्टाइल, सर्टाइल मतलब रोकना या फिर घटाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिज्यूम, रिज्यूम यानी पुनः या फिर पुनः आरंभ करना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अफर्मेशन, अफर्मेशन यानी समर्थन, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? डेनियल, डेनियल यानी खंडन या फिर अस्वीकार करना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है कॉन्साइस, कंसाइस यानी संचय, तो इसका एंटोनिम क्या है इसका? लेंथी, लेंथ यानी विस्तृत। फिर अगला है प्रूडेंट, प्रूडेंट यानी विवेकी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अनवाइज, अनवाइज यानी अविवेकपूर्ण। फिर अगला है डिस डिस्पेस, डिस्पेस यानी तिरस्कार करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एडमायर, एडमायर यानी प्रशंसा करना। फिर अगला है ग्रूसम, ग्रूसम यानी डरावना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ग्रेसियस, ग्रेसियस मतलब आरामदेह। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है चार्मिंग, चार्मिंग मतलब आकर्षित, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिपल्सिव, रिपल्सिव मतलब अप्रिय। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है हार्श, हार्श का मतलब क्या हो गया? परेशान करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिलीव, रिलीव मतलब सहायता करना। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अबेंडेंट, अबेंडेंट यानी बड़ा या फिर ज्यादा या फिर प्रचुरता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? मर्ज, मर्ज यानी अल्प या कम। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है इनिग, इनिग्मेटिक, इनिग्मेटिक यानी पेचीदा, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सिंपल, सिंपल मतलब साधारण। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर कालसियस, कालसियस मतलब निर्दयी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सेंसिटिव, सेंसिटिव मतलब संवेदनशील। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है इलिसिटी, इलिसिटी यानी अवैध, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लॉफुल, लॉफुल मतलब वैध। फिर देखिए, फिर देखिए दोस्तों अगला है गिगांटिक, गिगांटिक तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? छोटा मतलब टाइनी, टाइनी यानी छोटा।
फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अथेस्टिक, अथेस्ट, अथेस्ट मतलब नास्तिक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बिलीवर, बिलीवर यानी आस्तिक। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है डिलीजन, डिलीजन यानी भ्रम, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रियलिटी, रियलिटी मतलब सच। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है दोस्तों यहाँ पर एलिगेंट, एलिगेंट मतलब शिष्टता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? क्रूड, क्रूड मतलब अशिष्ट। फिर यहाँ पर है ऑब्सक्योर, ऑब्सक्योर मतलब अस्पष्ट, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? क्लियर, क्लियर मतलब स्पष्ट। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सबमिट, सबमिट यानी शिखर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बॉटम, बॉटम यानी तल। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर कन्फर्म, कन्फर्म मतलब अनुरूपता, तो इसका एंटोनिम क्या है? डिफर, डिफर मतलब असहमत। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फ्लरिश, फ्लरिश यानी फलना फूलना, तो इसका एंटोनिम क्या, क्या हो जाएगा? डिगी, डिगिन, डिगिनरेट, डिगिनरेट मतलब नष्टधर्मी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर मोनोटोनस, मोनोटोनस मतलब अदिलचस्प, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टिंग मतलब दिलचस्प। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर लेटेंट, लेटेंट क्या होता है? अप्रत्यक्ष, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ऑप्सियस, ऑप्सियस मतलब वास्तविक। फिर अगला है दोस्तों इफेरमल, इफेरमल मतलब अल्पकालिक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एथर्नल, एथर्नल मतलब अनंत। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर ऑब्सेंटिव, ऑब्सेंटिव मतलब अश्लील, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? डिसेंट, डिसेंट मतलब सभ्य। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स मतलब रूढ़िवादी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हेरिटिकल, हेरिटिकल यानी विधर्मी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सबसिक्वेंट, सबसिक्वेंट यानी आगामी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? प्रियर, प्रियर मतलब पूर्व का। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर फेंडिस, फेंडिस यानी क्रूर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फ्रेंडली, फ्रेंडली यानी मित्रता। फिर अगला है दोस्तों एक्सटिनेट, एक्सटिनेट मतलब विलुप्त, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अलाइव, अलाइव मतलब जीवित। फिर अगला है दोस्तों ओब्रिटी, ओब्रिटी मतलब नशे में ना होना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ड्रंकनेस, ड्रंकनेस मतलब नशे में होना। फिर अगला है दोस्तों सगनेन, सगनेन मतलब आशावादी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? होपलेस, होपलेस मतलब निराशावादी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर आइडियोसिनक्री, आइडियोसिनक्री मतलब स्वभाव, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? जनरलिटी, जनरलिटी मतलब व्यापकता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर रेबेलियन, रेबेलियन मतलब विद्रोह, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सबमिशन, सबमिशन मतलब अधीनता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर लूजन, लूजन मतलब ढीला करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा दोस्तों? फास्टन, फास्टन मतलब जकड़ना। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सप्रेस, सप्रेस मतलब दबाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंसाइट, इंसाइट मतलब भड़काना।
फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर फार फेचेड, फार फेचेड मतलब अवास्तविक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रियलिस्टिक, रियलिस्टिक मतलब वास्तविक। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर शिमरिंग, शिमरिंग मतलब झिलमिलाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ग्लूमी, ग्लूमी मतलब निराशा या फिर नीरस। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिएशन, डिस्क्रिएशन मतलब अपवित्रकरण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉन्सिक्रिएशन, कॉन्सिक्रिएशन मतलब पवित्रकरण। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर झील, झील मतलब उत्साह, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अपेथी, अपेथी मतलब उदासीनता। फिर अगला है दोस्तों इनएक्सपेंशनल, इनएक्सपेंशनल मतलब असाधारण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉमन, कॉमन मतलब साधारण। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर इनग्ली, इनग्लिटन, इनग्लिटन मतलब बतलाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बिफोग, बिफोग मतलब अंधकार में। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर एडवांस्ड, एडवांस्ड मतलब उन्नत, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिटायर्ड, रिटायर्ड मतलब प्रगति रोकना। रिटायर्ड जिसे अपन बोलते हैं ना कि, कि हाँ ये इस पोस्ट से यहाँ पर रिटायर्ड हो गया, तो उसके अर्थ में यहाँ पर यूज में ले सकते हैं। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर मिलोडियस, मिलोडियस मतलब प्रिय, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ओडियस, ओडियस मतलब अप्रिय। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर निगर, निगार्डली, निगार्डली मतलब कंजूसी से, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लिवेसली, लिवेसली मतलब खुले दिल से। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर टेक्स ऑफ, टेक्स ऑफ मतलब उड़ना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लेंस, लेंस मतलब यहाँ पर उतरना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर असेंट्रिसिटी, असेंट्रिसिटी मतलब विकेंद्रितता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? नॉर्मलसी, नॉर्मलसी मतलब साधारणता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सबीम, सबीम मतलब उत्कर्ष, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लुडिस्क्रियस, लुडिस्क्रियस मतलब उटपटांग। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर टोमोरस, टोमोरस मतलब डरा हुआ, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बोल्ड, बोल्ड मतलब निर्भीक। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर ब्रेथ, ब्रेथ, ब्रेथ मतलब चौड़ाई, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? नेरोनेस, नेरोनेस मतलब संक्रता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर होस्टाइल, होस्टाइल मतलब प्रतिकूल, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फ्रेंडली, फ्रेंडली मतलब अनुकूल। फिर अगला है दोस्तों इम्प्रॉम्प्टू, इम्प्रॉम्प्टू मतलब बिना तैयारी के, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? प्रीमेडिटेट, प्रीमेडिटेट मतलब पूर्व तैयारी के। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डिमेंटेड, डिमेंटेड मतलब बावला, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? संस्टेब, सेंसिबल, सेंसिबल मतलब समझदार। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर अनकॉन्ग्रियस, अनकॉन्ग्रियस मतलब असमानता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हारमोनियस, हारमोनियस मतलब सामंजस्य। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला इंसर्ट, इंसर्ट मतलब डालना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट मतलब निकालना।
फिर अगला दोस्तों यहाँ पर सर्वाइवल, सर्वाइवल मतलब बिताना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एक्सटिंक्शन मतलब खत्म हो जाना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर अपेरेंट, अपेरेंट मतलब स्पष्ट, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एम्बिगियस, एम्बिगियस यानी स्पष्ट। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर पेसिफाई, पेसिफाई मतलब शांत, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इनरेज, इनरेज मतलब अशांत। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर अप्रिसियस, एप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन मतलब प्रशंसा करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एंटीपैथी, एंटीपैथी मतलब घृणा करना। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर जाड़े, जाड़े मतलब सताना, तो इसका एंटोनिम क्या होता है? चीयर, चीयर मतलब उत्साह बढ़ाना। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर एफ्लुएट, एफ्लुएट मतलब सहराना करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सेंश्योर, सेंश्योर मतलब निंदा करना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर सर्टाइल, सर्टाइल मतलब कम करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लेंथेन, लेंथेन मतलब बढ़ाना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर जेस्ट, जेस्ट यानी मजाक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ग्रेविटी, ग्रेविटी मतलब गंभीर। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला दोस्तों यहाँ पर अपीलिंग, अपीलिंग मतलब डरावना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉन्सोलिंग, कॉन्सोलिंग यानी दिलासा देना। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर रिपील, रिपील यानी विकर्षण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अट्रैक्ट, अट्रैक्ट मतलब आकर्षण। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है अप्रोस, एप्रो, अगला है दोस्तों यहाँ पर अपोर्सीफेल, अपोर्सी मतलब शंकायुक्त, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? ऑथेंटिक, ऑथेंटिक मतलब सही। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर रिफ्यूली, रिफ्यूली मतलब उदास पूर्वक, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? चेयरफुली, चेयरफुली मतलब प्रशंसा, प्रशंसा पूर्वक। फिर देखिए, फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अफेबल, अफेबल मतलब मिलानसार, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सरली, सरली मतलब बदतमीज। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है अब्रे, अब्रेशन, अब्रेशन मतलब असामान्यता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? नॉर्मलिटी, नॉर्मलिटी मतलब सामान्यता। अगला दोस्तों यहाँ पर एमानसिटेड, एमानसिटेड मतलब पतला, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हेल्थी, हेल्थी मतलब स्वस्थ। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है एक्सपीरियंस, एक्सपिरेटिंग, एक्सपिरेटिंग मतलब तंग करने वाला, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सूथिंग, सूथिंग मतलब शांतिदायक। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर एम्पल, एम्पल मतलब प्रचुर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? मिजर, मिजर मतलब मरीज, क्या मर्ज, मर्ज मतलब अल्प। फिर देखिए दोस्तों यहाँ अगला है लेटेंट, लेटेंट मतलब अप्रत्यक्ष, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाए? एविडेंट, एविडेंट मतलब प्रत्यक्ष। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है कॉम्फ्लुगलेज, कॉम्फ्लुगलेज छलाव, छलावकरण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिवील, रिवील मतलब प्रत्यक्ष करना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर डोरमेंट, डोरमेंट मतलब निष्क्रिय, क्या निष्क्रिय, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एक्टिव, एक्टिव मतलब सक्रिय। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर स्लाइंट, स्लाइंट मतलब प्रमुख, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इनसिग्निफिकेंट, इनसिग्निफिकेंट मतलब महत्व नहीं दिया। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर एफ्लुएंस, एफ्लुएंस मतलब समृद्धि, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? पोइट्री, पोइट्री मतलब गरीबी।
फिर अगला दोस्तों यहाँ पर इन इनक्विजिटिव इनक्विजिटिव मतलब जिज्ञासु, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अनकॉन्सर्न मतलब अजिज्ञासु। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर ट्रीचरियस, ट्रीचरियस मतलब नौ खराम, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? फेथफुल, फेथफुल मतलब वफादार। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर कॉम्प्ली, कॉम्प्ली मतलब पालना करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? चैलेंज, चैलेंज मतलब चुनौती देना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर डिमिनिश, डिमिनिश मतलब घटाना, और तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंक्रीज, इंक्रीज मतलब बढ़ाना। फिर अगला है रैपिड, रैपिड यानी जैसे कि दोस्तों आजकल आपने सुना होगा रैपिड टेस्ट मतलब तेज, तो रैपिड का मतलब टेस्ट, रैपिड, रैपिड मतलब तेज, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? स्लो, स्लो मतलब धीरे। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर सर्वर, सेविर, सेविर मतलब गंभीर, तो इसका एंटोनिम क्या होगा? माइल्ड, माइल्ड मतलब सौम्य। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर रिवील, रिवील यानी बताना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? हाइड, हाइड मतलब छुपाना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर फेटिग्यूड, फेटिग्यूड मतलब थका हुआ, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंक्रीज, इंक्रीज मतलब फुर्तीला। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर ऑटोनॉमी, ऑटोनॉमी क्या होता है? स्वायत्तता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? डिपेंडेंस, डिपेंडेंस मतलब अधीनता। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर इनविटेड, इनविटेड मतलब आरंभ करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉन्सोलिडेट, कॉन्सोलिडेट मतलब निष्कर्ष निकालना। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल मतलब लचीला, तो इसका, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रेगिड, रेगिड मतलब कठोर। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर जेन्युइन, जेन्युइन मतलब असली, फेक यानी यहाँ पर नकली, इसका एंटोनिम हो जाएगा। फिर अगला यहाँ पर कौन कॉन्सेंसस, कॉन्सेंसस मतलब सहमति, तो इसका एंटोनिम क्या है? डिसएग्रीमेंट, डिसएग्रीमेंट मतलब असहमति। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर फ्रूटलेस, फ्रूटलेस मतलब निष्फल, फिर तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सक्सेसफुल, सक्सेसफुल मतलब सफल। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डिलीजेंट, डिलीजेंट यानी कठोर कार्य, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? लेजी। एनिमिटी, एनिमिटी मतलब शत्रुता, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एमी, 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 एमिबिलिटी, एमिबिलिटी मतलब मैत्री भाव। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर रिटेन, रिटेन मतलब रोकना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? रिलीज, रिलीज मतलब रिहा करना। फिर अगला यहाँ तो फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है रिड्यूल, रिड्यूल मतलब धीरे, तो इसका एंटोनिम क्या है? रैपिड, रैपिड मतलब तेज। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर थ्रोगली, थ्रोगली यानी पूर्णतः, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सुपरफिशियल, सुपरफिशियल मतलब सतही। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सरफाइस, सरफाइस मतलब त्याग, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? एक्वायर, एक्वायर मतलब अत्याग। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है एक्सेसिव, एक्सेसिव मतलब संपूर्ण, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इनकम्प्लीट, इनकम्प्लीट यानी अधूरा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है एक्वायर्ड, एक्वायर्ड यानी छुड़ाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कॉन्विक्टेड, कॉन्विक्टेड मतलब सिद्ध अपराधी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर फेसिटिरियस, फेसिटिरियस मतलब काल्पनिक, तो रियल इसका क्या हो जाएगा? एंटोनिम मतलब वास्तविक। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर स्टेशनरी, स्टेशनरी मतलब टिकना या फिर स्तर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? मूविंग, मूविंग मतलब चलता फिरता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डिविएट, डिविएट यानी हटाना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? करेक्ट रेट, करेक्ट रेट मतलब ध्यान देना।
फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर क्रेडिट, क्रेडिट यानी धन जमा करना, डेबिट, डेबिट मतलब धन निकालना, इसका एंटोनम हो जाएगा। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है ओडासिटी, ओडासिटी मतलब साहस, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? कोवर्डाइस, कोवर्डाइस मतलब कायरता। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर रोबस्ट, रोबस्ट मतलब मजबूत, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? फेबली, फेबली मतलब कमजोर। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर अफरीम, अफरीम मतलब सहमत, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिसएग्री, डिसएग्री मतलब असहमत। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है ओरल, ओरल मतलब बोलना, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? राइटन, राइटन मतलब लिखत में। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर होनेस्ट, होनेस्ट मतलब ईमानदार, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? करप्ट, करप्ट मतलब भ्रष्ट। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला, अगला है अडामेंट, अडामेंट यानी अटल, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? येल्डिंग, येल्डिंग मतलब आसानी से मानने वाला। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर कंपलसरी, कंपलसरी, कंपलसरी अनिवार्य, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? ऑप्शनल, ऑप्शनल मतलब वैकल्पिक। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है टेंटिव, टेंटिव मतलब अनिश्चित, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? डिफाइनेट, डिफाइनेट मतलब निश्चित, डेफिनेट, डेफिनेट मतलब निश्चित। फिर अगला दोस्तों यहाँ पर प्रोमिनेंट, प्रोमिनेंट यानी महत्वपूर्ण, तो इसका एंटोनम क्या हो जाएगा? ऑब्सक्योर, ऑब्सक्योर मतलब अस्पष्ट। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव यानी निराश, निवासकारी या फिर निवासकारी या फिर विनाशकारी या फिर, तो इसका एंटोनिम क्या है? कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव मतलब निर्माणकारी। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है बेन, बेन मतलब श्राप, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? बून, बून मतलब वरदान। फिर देखिए दोस्तों अगला है लिबरल, लिबरल मतलब उदार, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? इंटॉलरेंट, इंटॉलरेंट मतलब सही असहिष्णु। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है फ्लड, फ्लड यानी बाढ़, तो इसका एंटोनिम क्या है? ड्रॉप। फिर देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला है अगेंस्ट, अगेंस्ट मतलब घमंडी, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सेल्फलेस, सेल्फलेस स्वार्थ रहित। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर डीप, डीप यानी गहरा, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सेलो, सेलो मतलब सतही। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर स्लेव, स्लेव यानी दास, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? मास्टर, मास्टर मतलब स्वामी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? अगली, अगली मतलब क्रूर। फिर देखिए दोस्तों अगला है एडमिरेशन, एडमिरेशन में प्रशंसा करना, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? कंटेम्प्ट, कंटेम्प्ट मतलब अपमानजनक। फिर देखिए दोस्तों अगला है नॉइजली, नॉइजली मतलब अशांत, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? क्वाइटली, क्वाइटली मतलब शांत। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर सरफेशियली, सरफेशियली सतही, तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? जेनियन, जेनियन मतलब ऊपरी। फिर अगला है दोस्तों यहाँ पर फरगाइल, फरगाइल यानी नाजुक, तो इसका एंटोनिम क्या है? स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग यानी कठोर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। यहाँ पर मैंने आपको सारे जितने भी यहाँ पर मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पर एंटोनिम बनते हैं आपके एग्जाम की दृष्टि से मैंने यहाँ पर सारे बता दिए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।